नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? आप सबकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है NVS Non Teaching exam की? दोस्तों आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग आप बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करें। और इस चैनल पे यानी कि target officer पे आपको हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का बेहतरीन कंटेंट दिया जा रहा है और आपके एग्जाम तक the best content आएगा जो आपके इस एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प करेगा। ओके, यदि आप लोग पहले वाला ऑल टू ऑल वीडियो नहीं देखें तो आप ज़रूर देख लें, आपको इसका प्लेलिस्ट मिल जाएगा। एनवीएस हिंदी 2024 करके, एनवीएस कंप्यूटर 2024 करके और nvs जीके 2024 करके प्लेलिस्ट अवेलेबल है। आप लोग हिंदी कंप्यूटर जीके जीएस का ऑल टू ऑल वीडियो देख लें, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको कल बताए हैं कि 2024 में यानी कि इस बार जो NVS Non Teaching की वैकेंसी आई है इसमें टोटल कितना फॉर्म अप्लाई हुआ है, किस किस पोस्ट के लिए कितना कितना कैंडिडेट ने अप्लाई किया है, आपको आरटीआई रिप्लाई दिखाए, एक एक करके सभी पोस्ट का आपको दिखा दिए। यदि आप लोग वो वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप लोग ज़रूर देख लें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और कमेंट्स बॉक्स में दे देंगे, आप लोग अच्छे से पूरा वीडियो देख लें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि एनटीए के द्वारा आरटीआई रिप्लाई में डाटा देने में कितना परेशान किया गया, उसके बाद एनटीए के द्वारा डाटा दिया है। ओके, और 2022 में कितना अप्लाई हुआ था, किस किस पोस्ट के लिए, वो भी आपको दिखाए थे। 2022 में ही जब इसका वैकेंसी आया था और अप्लाई हो गया उसके बाद आपको दिखाए थे जब आरटीआई रिप्लाई आया था तो। और उसके बाद आपको इस बार भी दिखाए हैं जब 2024 का वैकेंसी आया था उस टाइम आपको दिखाए थे कि 2022 में कितना अप्लाई हुआ था, किस किस पोस्ट के लिए। तो आप लोग दोनों वीडियो देख सकते हैं, आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि ये सब जो डाटा है हम आरटीआई रिप्लाई के माध्यम से आपको बता रहे हैं, ना कि अपने मन से बता रहे हैं। ओके, और जो भी इन्फॉर्मेशन, जो भी आरटीआई रिप्लाई, जो भी डाटा आपको दिया जा रहा है, दिखाया जाता है, वो 100% जेन्युइन होता है, 100% ऑथेंटिक रहता है। आप target officer चैनल को देख रहे हैं, मतलब जो भी डाटा आपको दिखाया जाएगा वो 100% जेन्युइन होगा। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो में आज आपको 2024 और 2022 दोनों में कंपेयर करके बताएंगे कि 2022 में कितना कंपटीशन था, एक पोस्ट के लिए कितना कैंडिडेट अप्लाई किया था और इस बार कितना कंपटीशन है, दोनों आपको कंपेयर करके दिखा रहे हैं। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें यदि आप लोग NVS Non Teaching के इस वैकेंसी में अप्लाई किए हैं तो। ओके, तो दोस्तों चलिए हम लोग सभी पोस्ट का एक एक करके देख लेते हैं। यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, आप अपने दोस्तों में भी शेयर करें और आप लोग हिंदी कंप्यूटर जीके जीएस का वीडियो कंटिन्यू देखते रहें। ओके, तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं एमटीएस का, मल्टीटास्किंग स्टाफ का। ओके, एक एक करके टोटल 14 तरह का पोस्ट है, तो हम लोग एक एक करके सभी का देखेंगे। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि एमटीएस में 2022 में टोटल जो वैकेंसी था वो कितना था, 23 था, यानी कि 23 वैकेंसी था। और इसके लिए जो Total Form Apply हुआ था वो कितना हुआ था, एक लाख आठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे कैंडिडेट ने इसके लिए अप्लाई किया था 23 पोस्ट के लिए। ओके, तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए चार हज़ार सात सौ पैंतीस कैंडिडेट था। ओके, अब आइए देख लीजिए इस बार का क्या हाल है, 2024 का क्या हाल है। तो आप लोग यहाँ पे देखें इस बार कितना वैकेंसी है एमटीएस में, तो 19 वैकेंसी है और इसके लिए अप्लाई कितना किया है तो साठ हज़ार दो सौ साठ कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए कितना कैंडिडेट हुआ, इकतीस सौ बहत्तर कैंडिडेट, ये भी कम नहीं है। ओके, आप 2022 से कंपेयर करेंगे तो इस बार कम कंपटीशन एमटीएस में, लेकिन ये भी कम नहीं है। एक पोस्ट के लिए 3000 कैंडिडेट है, तो इसका मतलब है कि आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना होगा, इतना आसान नहीं होगा। कट ऑफ बहुत ही हाई जाने वाली है। आप मेहनत में लगें, यदि आप मेहनत करेंगे तो आप टक्कर दे पाएंगे। समझ में आ गया दोस्तों? तो इसीलिए आप लोग एग्जाम डेट एग्जाम डेट का इंतजार मत करते रहें, आप लोग तैयारी करें। एनटीए के द्वारा बहुत जल्द एग्जाम डेट डिक्लेयर की जाएगी। ओके, और अब आइए हम लोग देख लेते हैं अगला पोस्ट का। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि अगला पोस्ट है Mess Helper का। ओके, तो 2022 में कितना वैकेंसी था दोस्तों, तो छः सौ उनतीस वैकेंसी था और इसके लिए जो टोटल अप्लाई हुआ था वो छः हज़ार एक सौ बहत्तर कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए ओनली दस कैंडिडेट है ना, तो बहुत ही कम कंपटीशन इसको कहा जाएगा। ये इसलिए था क्योंकि इसमें एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मांगा जाता है और इसलिए इसमें ज़्यादा अप्लाई नहीं हो पाता है, तो Mess Helper में कंपटीशन ना के बराबर रहता है। ओके, तो ये तो हो गया 2022 का। और इस बार का आप लोग देखें तो इस बार टोटल Mess Helper के लिए 442 वैकेंसी है और इसके लिए जो अप्लाई किया है वो पाँच हज़ार एक सौ बिरानवे कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। ओके, तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 12 कैंडिडेट के बीच फाइट होगा, तो इसे भी ज़्यादा कंपटीशन नहीं कहा जाएगा, बहुत ही कम कंपटीशन है। आप लोग इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग थोड़ा अच्छा से मेहनत कर देंगे, थोड़ा भी अच्छे कैंडिडेट होंगे तो उनका एक सीट इसमें पक्का हो जाएगा। ओके, कंपटीशन बिल्कुल भी नहीं है। ओके, और अब आइए देखते हैं अगला पोस्ट। तो अगला कौन सा पोस्ट है दोस्तों, तो ये है Lab Attendant का। तो इसमें 2022 में टोटल 142 वैकेंसी था और इसके लिए जो अप्लाई किया था वो नब्बे हज़ार पचास कैंडिडेट ने इसके लिए अप्लाई किया था 2022 में। ओके, तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 634 कैंडिडेट था और इस बार का आप लोग देखें तो इस बार टोटल एक सौ इकसठ वैकेंसी है और जो अप्लाई किया है वो टोटल सत्तर हज़ार एक सौ बिरानवे कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 436 कैंडिडेट है। आप लोग 2022 से कंपेयर करेंगे तो कंपटीशन थोड़ा सा कम है, लेकिन फिर भी आपको एक सीट पक्का करने के लिए 436 कैंडिडेट के बीच फाइट देना पड़ेगा। समझ में आ गया दोस्तों। अब आइए देखते हैं आगे Electrician cum plumber का पोस्ट। ओके, तो इसमें जैसा कि आप लोग देख रहे हैं 2022 में टोटल दो सौ तिहत्तर वैकेंसी था और इसके लिए जो अप्लाई किया था वो उन्नीस आठ सौ पैंतालीस कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। ओके, तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए टोटल 73 कैंडिडेट के बीच फाइट था। और उसके बाद आप लोग इस बार का देख लें 2024 का, तो इस बार टोटल 128 वैकेंसी है और जो अप्लाई हुआ है वो बारह हज़ार चार सौ चौरासी कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। ओके, तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 98 कैंडिडेट अवेलेबल है। और अब आइए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं अगला पोस्ट कौन सा है। तो ये आपका है कैटरिंग सुपरवाइजर का पोस्ट है। 2022 में जो वैकेंसी निकाला गया था दोस्तों उसमें कैटरिंग असिस्टेंट का था। ओके, तो ये जो डाटा है वो कैटरिंग असिस्टेंट का है, दोनों में आप कंपेयर कर सकते हैं। तो कैटरिंग असिस्टेंट में 2022 में टोटल 87 वैकेंसी था। इसके लिए जो अप्लाई किया था वो 5009 कैंडिडेट ने अप्लाई किया था और एक पोस्ट के लिए 58 कैंडिडेट अवेलेबल था। इतना कंपटीशन कैटरिंग असिस्टेंट के लिए 2022 में था। और इस बार आप लोग देख लें तो इस बार टोटल 78 वैकेंसी है और इसके लिए जो टोटल अप्लाई हुआ है वो छियालीस सौ बयालीस कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 60 कैंडिडेट अवेलेबल है। ओके, तो आप लोग देख रहे हैं कि किसी किसी पोस्ट में तगड़ा कंपटीशन है, किसी किसी पोस्ट में बहुत ही कम कंपटीशन है, है ना। और इसके बाद आप लोग देखें कंप्यूटर ऑपरेटर का, तो कंप्यूटर ऑपरेटर का 2022 में टोटल 4 वैकेंसी था। इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो 8622 कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए इक्कीस सौ छप्पन कैंडिडेट अवेलेबल था, अप्लाई किया था, है ना। तो ये कंप्यूटर ऑपरेटर में कंपटीशन था। और आप इस बार का देखेंगे 2024 का, तो टोटल 2 पोस्ट ही इस बार है और इसके लिए जो अप्लाई किया है वो पाँच हज़ार इकसठ कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 2531 कैंडिडेट है। कंपटीशन बहुत ही तगड़ा, इसको आप कम कंपटीशन नहीं कहेंगे। आपको यदि एक पोस्ट पक्का करना है तो आपको 2500 कैंडिडेट को हराना पड़ेगा। 2500 कैंडिडेट के बीच एक पोस्ट के लिए फाइट चलेगा। समझ में आ गया दोस्तों? तो ये बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन, बहुत ही ज़्यादा आप इसको कहेंगे। इसके बाद आप लोग देखें जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट हेडक्वार्टर और आरओ कैडर में 2022 में टोटल 8 वैकेंसी था। इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो ग्यारह हज़ार तीन सौ इकहत्तर कैंडिडेट अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 1421 कैंडिडेट अवेलेबल था। ओके, पिछला बार से बहुत ज़्यादा अप्लाई इस बार हुआ है। आप लोग यहाँ पे देखें इस बार 21 पोस्ट है जेएसए हेडक्वार्टर और आरओ कैडर के लिए, और इसके लिए जो अप्लाई किया है वो छत्तीस हज़ार चार सौ इकहत्तर कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। बहुत ज़्यादा, पिछले बार से 3 गुना इस बार हेडक्वार्टर और आरओ के लिए अप्लाई किया है। अब वैकेंसी देखेंगे तो पिछले बार था 8, इस बार है 21। तो आप लोग देखेंगे तो वैकेंसी भी 3 गुना हुआ लगभग और अप्लाई भी 3 गुना से ज़्यादा हो गया है। सब क्या सोचते हैं कि वैकेंसी कम है, ज़्यादा अप्लाई नहीं होगा, यही सोच सोच के ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई कर देते हैं। तो यही इसमें भी हुआ है। ओके, तो यदि आप लोग सिर्फ जेएसए हेडक्वार्टर और आरओ कैडर के लिए अप्लाई किए हैं तो इसमें तगड़ा कंपटीशन होने वाला है। आपको एक पोस्ट के लिए सत्रह सौ सैंतीस कैंडिडेट को हराना पड़ेगा, उसके बाद आप एक पोस्ट पक्का कर पाएंगे। तो आप अच्छे से प्रिपरेशन करें, धमाकेदार प्रिपरेशन करें। आपको 130 में बहुत ज़्यादा स्कोर करना पड़ेगा। आप बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करें। ओके, अब आइए दोस्तों आपको दिखाते हैं junior secretariat assistant JNV cadre का। तो इसमें आप लोग देखें 2022 में टोटल 622 वैकेंसी था और इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो एक लाख बिरासी हज़ार तीन सौ तिरानवे कैंडिडेट अप्लाई किया था 2022 में। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए दो सौ तिरानवे कैंडिडेट अवेलेबल था। तो आप इसको ना ही उतना ज़्यादा कहेंगे ना ही उतना कम कहेंगे। तो ये तो हो गया 2022 का। आप लोग इस बार का देख लें, 2024 का देख लें तो टोटल जो वैकेंसी है वो 360 है। इसके लिए जो अप्लाई हुआ है वो सत्तासी हज़ार छः सौ कैंडिडेट अप्लाई किया है। तो अप्लाई भी पिछले बार से आधा हुआ है, है ना। वैकेंसी भी लगभग आधा है और अप्लाई भी आधा ही हुआ है पिछले बार से, है ना। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 243 कैंडिडेट है और पिछले बार कितना था, दो सौ तिरानवे कैंडिडेट था। तो आप लोग देखेंगे तो पिछले बार से इस बार कम कंपटीशन है। ओके, तो यदि आप लोग एक सीट पक्का करना चाहते हैं तो अच्छे से मेहनत करें, आपको 243 कैंडिडेट को फाइट देना होगा, उसके बाद आप एक सीट पक्का कर पाएंगे। ओके, तो इसलिए आप अच्छे से मेहनत करें, धमाकेदार तरीके से मेहनत करें कि आप इसमें एक सीट अपना पक्का कर पाएंगे। समझ में आ गया दोस्तों। इसके बाद देखिए दोस्तों आप लोग स्टेनोग्राफर का, तो स्टेनोग्राफर का 2022 में टोटल 22 वैकेंसी था। इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो 22,408 कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए 1019 कैंडिडेट अवेलेबल था। ओके, बहुत ही तगड़ा कंपटीशन आप इसको कहेंगे। और इसके बाद आप लोग इस बार का देख लें तो इस बार वैकेंसी है 23, लेकिन अप्लाई हुआ है 10,252 कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो कंपटीशन है एक पोस्ट के लिए 446 कैंडिडेट के बीच कंपटीशन होगा। तो आप लोग पिछले बार से कंपेयर करेंगे तो कंपटीशन आधा है इस बार। ओके, हाँ, तो यदि आप लोग स्टेनोग्राफर के लिए अप्लाई किए हैं तो आप लोग अच्छे से मेहनत करें, अच्छे से प्रिपरेशन करें। आपको यदि एक सीट पक्का करना है तो 446 कैंडिडेट को फाइट देना पड़ेगा। ओके, और अब आइए दोस्तों आप लोग आगे देखें। अब आपका रहा लीगल असिस्टेंट के लिए, तो 2022 में कोई वैकेंसी नहीं था और इस बार कितना वैकेंसी है तो एक है। और इसके लिए जो अप्लाई हुआ है वो एक सौ इक्यावन कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो आप लोग इस हिसाब से देखेंगे तो कंपटीशन भी उतना ही है, एक पोस्ट और कैंडिडेट एक सौ इक्यावन है ना। जो भी है एक सौ इक्यावन भी कम नहीं है। आप अच्छे से मेहनत करें और अपना एक सीट पक्का करें, आपको टॉपर बनना पड़ेगा, है ना। तो उसके बाद ही आपका जॉब कन्फर्म हो पाएगा। ओके, और अब आप लोग देख लें जूनियर Translation officer का, तो 2022 में जो टोटल वैकेंसी था वो 4 था। इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो 1356 कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो कंपटीशन था तीन सौ उनचालीस एक पोस्ट के लिए। ओके, एक पोस्ट के लिए जो कैंडिडेट अवेलेबल था वो तीन सौ उनचालीस था। और इस बार आप लोग देखें तो वैकेंसी है 4, इसके लिए जो टोटल अप्लाई हुआ है वो एक हज़ार तीन सौ सात कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए तीन सौ सत्ताईस कैंडिडेट के बीच कंपटीशन है। ओके, आप लोग पिछला बार से कंपेयर करेंगे तो लगभग कंपटीशन सेम है, समान कंपटीशन होगा, ना ज़्यादा है ना कम है, लगभग बराबर होगा। और उसके बाद आप लोग देखें आगे, तो आगे अब आपका है Audit Assistant के लिए 2022 में टोटल 11 वैकेंसी था। इसके लिए जो अप्लाई हुआ था वो चौदह हज़ार दो सौ चौहत्तर कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो एक पोस्ट के लिए बारह सौ अंठानवे कैंडिडेट अवेलेबल था। और इस बार आप लोग देखेंगे 2024 में तो टोटल 12 पोस्ट है और इसके लिए जो अप्लाई किया है वो ग्यारह हज़ार तीन सौ सतहत्तर कैंडिडेट ने अप्लाई किया है। तो इस हिसाब से एक पोस्ट के लिए 948 कैंडिडेट अवेलेबल है। आप लोग पिछले बार से कंपेयर करेंगे तो इस बार कंपटीशन कम है। ओके, हाँ, तो जो दोस्त लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं आप लोग अच्छे से मेहनत करें और अपना एक सीट पक्का करें। और अब देखें असिस्टेंट सेक्शन OFFICER में, इसमें 2022 में टोटल 10 वैकेंसी था और अप्लाई हो गया था 50,000 के आसपास। ओके, बहुत ही तगड़ा कंपटीशन इसमें हो गया था, इसलिए क्योंकि उस बार एक्सपीरियंस मैंडेटरी नहीं किया गया था, उस बार एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया था, इसलिए इतना ज़्यादा अप्लाई हो गया था। तो एक पोस्ट के लिए लगभग 5000 कैंडिडेट के बीच फाइट था, बहुत ही तगड़ा फाइट था। और इस बार आप लोग देखेंगे तो उस हिसाब से बहुत कम हो गया है। इस बार टोटल 5 वैकेंसी है और जो अप्लाई हुआ है वो 2122 ही अप्लाई हुआ है, क्योंकि इस बार एक्सपीरियंस मैंडेटरी कर दिया गया था असिस्टेंट सेक्शन OFFICER पोस्ट के लिए, इसलिए इस बार ज़्यादा अप्लाई नहीं हो पाया। जिनके पास एक्सपीरियंस होगा, जो अभी यूडीसी पोस्ट में कहीं काम कर रहे होंगे, वही इसमें अप्लाई कर पाए होंगे, है ना। तो इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो कंपटीशन है 424, एक पोस्ट के लिए 424 कैंडिडेट इसमें अवेलेबल है। और पिछले बार कितना था, एक पोस्ट के लिए 5000 कैंडिडेट अवेलेबल था और इस बार 424। तो 2022 से आप कंपेयर करेंगे तो कंपटीशन बहुत ही नीचे आ चुका है, क्योंकि इस बार ज़्यादा अप्लाई नहीं हुआ एक्सपीरियंस के वजह से, है ना। और आप लोग अब लास्ट में देख लें Female staff nurse का, तो पिछले बार टोटल 82 वैकेंसी था, इसके लिए जो अप्लाई हुआ है वो अड़तीस हज़ार चार सौ उनचालीस कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। और आप देखेंगे तो कंपटीशन चार सौ उनहत्तर था, एक पोस्ट के लिए चार सौ उनहत्तर कैंडिडेट अवेलेबल था। और इस बार आप लोग देखेंगे तो वैकेंसी है 121 और इसके लिए जो अप्लाई किया है वो बारह हज़ार उन्यासी कैंडिडेट, मतलब पिछले बार के तुलना में आप कंपेयर करेंगे तो 1/3 कैंडिडेट ही इस बार अप्लाई किया है, लेकिन वैकेंसी पिछले बार से ज़्यादा है इस बार। ओके, और इस हिसाब से आप लोग देखेंगे तो कंपटीशन ओनली 100, एक पोस्ट के लिए 100 कैंडिडेट है और पिछले बार कितना था, चार सौ उनहत्तर कैंडिडेट एक पोस्ट के लिए था। तो Female staff nurse में इस बार चौथाई कंपटीशन है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, है ना। तो जो दोस्त लोग Female staff nurse के लिए अप्लाई किए हैं, आप अच्छे से प्रिपरेशन करें और एक सीट अपना पक्का करें। इस बार कंपटीशन ज़्यादा नहीं है पिछले बार के मुकाबले। ओके, तो दोस्तों ये आपको सभी पोस्ट का दिखा दिए कि 2022 में क्या हाल था और इस बार क्या है। अब आप लोग अच्छे से डिसाइड करें कि कंपटीशन कितना ज़्यादा है या कितना कम है। और हम आपसे यही कहेंगे कि कंपटीशन ज़्यादा हो या कम हो, आपको मेहनत करनी ही होगी। मान लीजिए कि एक पोस्ट पर दो ही कैंडिडेट हो, तो आपके और उसके बीच तो कंपटीशन होगा, आपको वही एक को तो हराना पड़ेगा ना जो आपके अपोजिट है, है ना। तो जो भी हो, एक पोस्ट के लिए दो ही कैंडिडेट क्यों ना हो, कंपटीशन होता है, तगड़ा होता है। इसलिए आप मेहनत करें, वो भी मेहनत करेगा, आप भी करें, है ना, अच्छे से मेहनत करें, एक सही तरीका से मेहनत करें। मेहनत करता सब है, लेकिन जो सही तरीका से मेहनत करता है सिलेक्शन उसी का होता है। सिलेबस क्या है और सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना क्या-क्या है, जिसको पता चल गया वो कंपटीशन क्रैक कर देगा। ओके दोस्तों, आपको इस चैनल पे हिंदी का, कंप्यूटर का, जीके जीएस का अच्छा खासा कंटेंट दे रहे हैं और आगे भी अभी देते रहेंगे, जो आपको इस एग्जाम में अच्छा खासा हेल्प करेगा। आप हिंदी, कंप्यूटर, जीके जीएस में अच्छा स्कोर करके आएंगे और आप लोग भी अच्छे से मेहनत करते रहें, बेहतरीन तरीका से प्रिपरेशन करते रहें। हमसे जहाँ तक हो पाएगा आपको हेल्प करते रहेंगे। ओके दोस्तों, यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर दें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा खासा नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।